नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार Magh ka mahina वर्ष का ग्यारहवां महीना होता है। Magh ka mahina स्नान दान के लिए काफी शुभ माना जाता है। Magh के महीने में किसी नदी में स्नान करने से व्यक्ति को भगवान विष्णु का खास आशीर्वाद प्राप्त होता है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2023 में Magh ka माह कब शुरू होगा और कब समाप्त होगा, अमावस्या और पूर्णिमा कब रहेंगी और साथ ही जानेंगे Magh माह के नियम। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी व्रत एवं त्योहारों की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। Magh माह में संगम पर कल्पवास करने की परंपरा है। ऐसा माना जाता है कि इससे व्यक्ति शरीर और आत्मा से नया हो जाता है। मान्यता है कि जो भी व्यक्ति इस माह स्नान, दान और तप जप करता है उसे मोक्ष की प्राप्ति होती है। पद्म पुराण के अनुसार पूजा करने से भी भगवान श्री हरि को उतनी ही प्रसन्नता होती है जितनी कि Magh माह में स्नान मात्र से होती है। अगर आप पवित्र नदी में स्नान नहीं कर सकते तो इस महीने सुबह जल्दी उठकर नहाने के पानी में गंगा जल मिलाकर स्नान कर सकते हैं। Magh के महीने में भगवान विष्णु और सूर्यदेव की पूजा से विशेष लाभ प्राप्त होता है। Magh माह में दान पुण्य करने का विशेष महत्व माना जाता है। मान्यताओं के अनुसार Magh महीने में दान करने से सभी पापों से मुक्ति मिलती है। Magh के माह में भगवान विष्णु को प्रसन्न करने के लिए तिल अर्पित करें। Magh माह में अन्न, वस्त्र या धन के दान से घर में सुख शांति बनी रहती है। वहीं Magh माह में गीता और रामायण का पाठ जरूर करना चाहिए। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार जिस घर में Magh माह में गीता और रामायण का पाठ होता है वहां खुशहाली बनी रहती है। साल 2023 में Magh माह का प्रारंभ होगा 7 जनवरी 2023 दिन शनिवार को और समाप्ति होगी 5 फरवरी 2023 दिन रविवार को। Magh अमावस्या रहेगी 21 जनवरी 2023 दिन शनिवार को और माघ पूर्णिमा रहेगी 5 फरवरी 2023 दिन रविवार को। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।